परिवार जन पोस्माटम होने का अंतिजार कर रहा है हमारे साथ में उनकी वाइफ हैं सीमा उनकी बेटी हैं उनके परिवार के लोग यहां पर आये हुए आपने पहले भी शक्त जटाया था कि उनकी हत्या हो सकती है और पूरी प्लानिंग चल रही है किस अधार पे आपने ये बात कही थी, क्या आपको ऐसी जनकारी मिली थी? जहां से बाहर लाना चाहते थे हों, ये प्लान हमें जैसे पता चला, हमने तुरंथ प्रेस कॉन्फरेंस बिठाया, उसमें हमने कहा ये बात कि हमें किसे कहतरा है, दननजे सिंग पीके तिंग और उनके पिता जेहन सिंग का नाम मने लिया, और योगी जी से मुख्यमंद्री जो हमारे हैं उन्ते हमने गोहर भी लगाई कि उनकी सुरक्षा की कड़े इंतजाम किये जाएं उसके बावजूद आज जेल ले जाकर के उसी जगे पर जो इनकी प्लान थी उसी जगे पर जेल के अंदर उनकी हत्या कर दी जाती है इसमें इन तीनों चारों लोगों के साथ भ जब भी कभी पेशी पे आते थे उस दौरान आपके उनसे मुलाकात हुई कभी उनके बातचीत हुई क्या उन्होंने इस बात को लेके अंदेशा जटाया था कि कोई ऐसा हो सकता हो सकता हुए तो बात जेल में अगर रहते हुए उन्हें मानने की कोशिश की जा रही है तो जैसे जूटे मुटे केस में उनको बाहर ले आने का क्या मतलब है और तब जब कि उनको डॉक्टर से ने बताय था कि वो स्वस्थ नहीं है वो बाहर नहीं जा सकते उनके जो केस बचे हुए थे एक दो जिस केस में उनके चल रही थी वो वीडियो कॉंफरेंसिंग से हो रह कि अगर हम जो है राजनित में अच्छी पैठ बना लेते हैं तो उनकी राजनिती खतम हो जाएगे क्या मांग करेंगे सीवेजांच की मांग की बाद सामने आई थी आपके दरफ से आउर जो है मुख्यमंतरी जी और प्रधानमंतरी जी से अनुरोध करेंगे कि जितनी सक्त कारवाही हो इन लोगों की गिरफतारी की जाए और उन्हें जेल भेजा जाए सक्त कारवाही की जाए उनके साथ हमें इंसाफ चाहिए अब बेटी हैं उनकी सिम्रेन आपकी कब मुला कोई चीज का स्ट्रेस लूँ तो इसलिए वो मुझे बात कब तक आने नहीं दी गई हां बट घर में चल रही थी बात मैं कभी कभी सुनती भी थी समझ में आता है इतना थो यह था हमारे साथ में फैमिली वाले जिनका कहना है कि इसको सीवियाई जाच होनी चाहिए इस पूरे माम लेगी क्योंकि इसके पीछे कई राजनितिक लोग हो जकते हैं जो इस पूरे हत्याकान के पीछे जिम्मेवार हैं कैमरा परसन सरल सोनी के साथ प्रशान गुपता बात पर